जय श्री कृष्णा भक्तों, B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी का स्वागत है। होलिका दहन पर होली की जो राख होती है दोस्तों, उसके बहुत फायदे होते हैं। शास्त्रों के अनुसार होली की राख का प्रयोग कई प्रकार से किया जाता है। जैसे अगर घर में कोई व्यक्ति बीमार बहुत रहता है, दवाइयाँ काम नहीं कर रही, तो चाहिए कुछ व्यक्ति का हाथ लगा करके एक पान का पत्ता, उसके ऊपर दो बतासे और दो लौंग रख करके आप होलिका दहन में उस व्यक्ति के नाम से समर्पित कर दें। उसके बाद में वहाँ की राख जब ठंडी हो जाए, थोड़ी सी राख लेकर के उस व्यक्ति को शरीर पर स्पर्श करा दें, जगह जगह लगा दें, तो उस व्यक्ति को दवाइयाँ काम करनी शुरू कर देती हैं, बीमारी दूर हो जाती है। अगर घर के अंदर वास्तु दोष होता है तो होलिका की राख को दूसरे दिन, जिस दिन होली जलती है उससे दूसरे दिन होलिका की राख को लेकर के घर में छिड़क दें, तो घर के अंदर से वास्तु दोष और नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर आपके परिवार में किसी का कोई जादू टोना टोटका कुछ किया हुआ है किसी के ऊपर, आपको महसूस होता है या किसी स्त्री की कोख बंधी हुई है, तो उसके लिए भी होलिका की राख का लेकर के अपने पेट पर लगाएं, नित्य प्रति पेट पर लगाना शुरू कर दें और थोड़ी जरा सी चाट लिया करें। ये 21 दिन लगातार कर लें तो निश्चित रूप से बंधन भी खुल जाते हैं और किया कराया दूर हो जाता है। अगर होलिका की राख को लाल कपड़े में बांध कर के तिजोरी में रखा जाए तो घर में धन की बरकत प्रारंभ हो जाती है। होलिका की राख के अद्भुत चमत्कारी उपाय होते हैं। किसी बच्चे को नजर लग जाती है तब भी होलिका की राख का टीका लगाया जाता है, इसलिए आप होलिका की राख घर के अंदर जरूर रखें। दोस्तों, वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।